क्या आपको पता है कि आपकी जो भी गाड़ी है अभी इस वक्त, उसके अंदर जो स्पीडोमीटर है उसका सुई का रंग क्या है? दोस्तों जो है सही वीडियो में है वही। नमस्कार, मैं हूं विजय कुमार और आप देख रहे हैं इन्फोक्रीम टीवी। दोस्तों आज का ये वीडियो मैं पूरी दुनिया के हित के लिए बना रहा हूँ, बाइक safety के लिए बना रहा हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिए और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स में, फैमिलीज़ में, रिलेटिव्स में, ताकि उन तक ये यूज़फुल इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं कि ज़्यादातर जो बाइक एक्सीडेंट्स जो हो रहे हैं हमारे देश में, उसका रीज़न क्या है। 99% ऑफ एक्सीडेंट्स का कॉमन रीज़न क्या है वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने इन्फोक्रीम टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, ताकि आपको इस तरह की लेटेस्ट अमेजिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की जानकारी आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों बात यह है कि ये देखा गया है कि जब इंसान बाइक चला रहा होता है तब 99% उसका जो माइंड है वो वर्तमान में नहीं रहता, प्रेजेंट में नहीं रहता है कि आजू बाजू क्या है। वो जब वो बाइक चला रहा होता है तो आगे पीछे कौन है, ओके, उसका दिमाग जो है या तो अतीत में होता है या तो भविष्य में होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर कोई ऑफिस जा रहा है बाइक लेके, तो बाइक चलाते वक्त मैक्सिमम उसका ध्यान जो है वो ऑफिस की ओर होता है। जैसे कि ये काम करना है, वो काम करना है, या फिर कल ये मिस्टेक हो गया, वो मिस्टेक हो गया, या फिर उसने अगर कोई कर्जा लिया होता है उसके बारे में सोचता है, या अपनी बीबी के बारे में सोचता है, या गर्लफ्रेंड के बारे में सोचता है, या फिर उसके घर के जो कंडीशंस है या घर में जो झगड़ा हुआ है उसके बारे में सोचता है। जब वो बाइक चला रहा होता है तब उस वक्त क्या चल रहा है उस पर उसका फोकस होता ही नहीं है। उसकी वजह से ज़्यादातर जो है वो एक्सीडेंट्स होते हैं। तो अगर हमें एक्सीडेंट्स को अवॉइड करना है तो हमारा जो दिमाग है उसको प्रेजेंट में रखना है, वर्तमान में रखना है। वर्तमान में क्या चल रहा है, अभी आपके आजू बाजू क्या हो रहा है, उस पर अगर आप फोकस करेंगे, ओके, तो एक्सीडेंट्स जो है वो हम 99% अवॉइड कर सकते हैं। तो आज से जो भी इस वीडियो को देख रहा है उसे ये करना है कि जब आप बाइक चला रहे हैं तब आपका फोकस जो है वो करंट में ही होना चाहिए, प्रेजेंट में होना चाहिए। उसके लिए आप बार बार कुछ एक दो सेकंड्स के लिए अपने गाड़ी के मीटर को नोटिस कर सकते हैं कि कितना स्पीड जा रहा है, या फिर आपके फ्यूल गेज को नोट कर सकते हैं कि कितना फ्यूल है, ओके। या फिर आप क्या कर सकते हैं कि गाड़ी का जो साउंड है उसको फोकस कर सकते हैं बार बार, ओके। पूरा ध्यान आपको उसमें नहीं लगाना है, पूरे गाड़ी में नहीं डूब जाना है, ओके, नहीं तो फिर accident हो जाएगा। कुछ कुछ पल के बाद आपको एक दो सेकंड के लिए आपका जो स्पीडोमीटर है उसको नोट करना है, या फिर आप आपका थ्रोटल पे जो आपका हाथ है उसको नोटिस कीजिए, गाड़ी का एक्सीलरेशन कितना है उस पर नोट कीजिए, आजू बाजू क्या चल रहा है, ओके, आपके आगे कौन जा रहा है, ओके, आप मिरर को देख सकते हैं एक एक सेकंड के लिए। इससे क्या होगा, अगर आपका दिमाग भटक रहा होगा पास्ट में या फ्यूचर में, तो वापस करंट में आ जाएगा कि अभी इस वक्त क्या चल रहा है। तो इससे मैक्सिमम मैक्सिमम एक्सीडेंट्स जो है हम अवॉइड कर सकते हैं। कई बार होता है कि इंसान जूम करके बाइक में जा रहा होता है, ओके, आगे पीछे आजू बाजू उसका ध्यान होता नहीं है, उसका माइंड प्रेजेंट में होता नहीं है, और बीच में से तुरंत कोई आ जाता है तो एक्शन लेने से पहले ही ओके उसका जो है accident हो जाता है, उसके पास उतना रिस्पॉन्स टाइम होता नहीं है। ओके, तो ये एक्सरसाइज जो मैंने बताई आपको वो हंड्रेड परसेंट आपकी हेल्प कर देगी। ओके, तो ये था छोटा सा वीडियो जिसमें आपको मैंने बताया कि आप किस तरह से बाइक एक्सीडेंट्स को अवॉइड कर सकते हैं। ओके, तो मैं फिर से समराइज़ करूँगा कि आपको क्या करना है। बाइक चलाते वक्त अपना दिमाग जो है वो प्रेजेंट में रखना है कि आप बाइक चला रहे हैं। ओके, ये बाजू ट्रक आ रहा है, ओके, ये बाजू कोई स्कूटर आ रहा है, उस तरह से। ओके, फोकस आपका जो है वो riding पे होना चाहिए। तो उसके लिए आप कुछ कुछ देर के बाद अपने गाड़ी के मीटर के जो सुई है उसको नोट कर सकते हैं। क्या आपको पता है कि आपकी जो भी गाड़ी है अभी इस वक्त उसके अंदर जो स्पीडोमीटर है उसका सुई का रंग क्या है, आपको पता है? 99% ऑफ लोगों को पता नहीं है, मैं गारंटी देता हूँ। तो आज ही जाके नोटिस कीजिए। ओके, तो गाड़ी चलाते वक्त आपको गाड़ी की सुई को देखना है स्पीडोमीटर का, ओके, या फिर आप गाड़ी का जो साउंड है उसको फील कर सकते हैं कुछ कुछ ओके पल के बाद, ताकि आपका माइंड जो है वो प्रेजेंट में रहे। ओके, मेन आइडिया ये है कि आपका माइंड जो है वो करंट में रहे। गाड़ी चलाते वक्त सिर्फ गाड़ी चलाने में ही आपका ध्यान होना चाहिए, ओके, फ्यूचर या पास्ट में नहीं होना चाहिए। इससे हम accident से बच सकते हैं। तो दोस्तों ये था बहुत ही वैल्यूएबल सा वीडियो। और हाँ, एक बात मैं कहना भूल गया कि जब भी आप गाड़ी राइड करें, बाइक राइड करें, हमेशा हेलमेट पहनिए। Okay, and have a safe riding and happy riding. तो दोस्तों वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स में, रिलेटिव्स में, ओके, ताकि ये यूज़फुल इन्फॉर्मेशन उन तक पहुंच सके। ओके, वीडियो को जितना हो सके लाइक कीजिए। और तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक thank you and have a great day.